प्लान जीवन बीमा के लिए सही उत्पाद है यह किसी अन्होनी की स्थिती में आपके परिवार को आर्थिक सुरक्षा देता है हाला कि इसमें प्लान की मेचॉरिटी पर पॉलसी धारक को कोई रकम नहीं मिलती है निवेश सलाहकार भी बीमा और निवेश को अलग अलग रखने की सलाह देते हैं अगर आप बीमा और निवेश को अलग रखेगे तो आपको बहतर बीमा कव मिलेगा और आप निवेश पर अच्छा रिटर्न भी कमा सकेंगे बता रहे हैं कि आपको टम इंशोरंस पॉलसी खरीदने से पहले किन चार बातों का ध्यान रखना चाहिए? 1. जरूरत के हिसाब से ले कवर वित्तियस अलाहकार कहते हैं कि आपको अपनी सालाना आमदनी का कम से कम 10 गुना बीमा खरीदना चाहिए इसके साथ ही आप अपनी आमदनी बढ़ने के साथ या जीवन में बदलाओ के साथ बीमा कावर बढ़ाते रहें या अलग से टम प्लान खरीद लें इस हिसाब से अगर आप साल में 15 लाक रुपे कम आते हैं तो आपको कम से कम 1.5 करोड रुपे का टम प्लान खरीदना चाहिए डो, टर्म प्लान का प्रीमियम तर्म प्लान का प्रीमियम वास्तव में 3 कारकों पर निर्भर है अपकी उम्र, कवरेज की राशी और पॉलसी की अवधी, एक ही उम्र, अवधी और लाइफ कवर के लिए अलग व्यक्ति से बीमा कमपनी अलग रखम चार्ज कर सकती है, तम इंशोरंस पॉलसी खरीदने से पहले आप उनलाइन वेबसाइट पर अलग-अलग फीचर की तुलन कर सकते हैं, इसके बाद ही आपको टर्म प्लान खरीदना चाहिए, इन, इतने तरह के होते हैं टर्म प्लान, अगर आपकी उम्र बढ़ती हैं तो उसके साथ ही बीमा संबंधी जरूरते भी बढ़ती हैं, जब आप युवा हैं तो बीमा की जरूरत कुछ होगी, चादी के बीमा कावर बढ़ाना पड़ेगा, इसी तरह बच्चे होने पर आपके लिए ज्यादा कावर चाहिए होगा, पई बीमा कंपनिया ऐसे प्लान बेचती हैं जिन में आप समय के साथ बीमा की रकम बढ़ा या घटा सकते हैं, चार, नोमिनेशन, इसी भी बीमा पॉलसी में न है त्वपूर्ण पाथ है, आप टर्म प्लान अपने परिवार की वित्तिय सुरक्षा के लिए लेते हैं, इसी आप रत्या शित्स्थिती में नॉमिनेशन यह सो निश्चत करता है कि आप जिसे चाहते हैं, उसे ही बीमा की रकम मिले, आपको बीमा खास तोर पर टर्म प्ल से मन मान सकते हैं, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेर, कमेंट और हाख सब्सक्राइब करना न भूले,